है गाइस वाचाप दिशिवरी फ्रम एगैजेट फो यू दोस्तों इस वीडियो में बात कर लेंगे ओपो आर्वान फाइट प्रो के बारे में जो कि कल अफिशेली लॉंच हुआ है इंडिया में दोस्तों 2019 के सबसे पहले हमसेट होने जा रहा है ओपो की तरफ से सो स्टारेट दोस्तों ओपो आर्वान फाइप प्रो यह पिछले साल लॉंच होँआ था चाना में अब जाके इंडिया में भी लॉंच हुआ है और ऑफिशी 2019 का पहला है जो से दोस्तों ओपो आर्वान फाइप प्रो में बहुत शार बहुत अच्छा अच्छा फीचर से दे प्रोटिक्शन में मिल जाता है विट ओविशी वाट प्रूफ फीचर तोस्तों सबसे पहले प्राइशन को लिप्टा रहते हैं ओपो आर्वान फाइप प्रो एंडिया में प्राइसिंग होगा 25,990 रूपीस एंड एक्स्क्लूसिव ली एक ही वैरियंट आएगा इसका ज और सबसे पहले पीछहाए प्रोल कामेरा से एकमेरा से लेलेगा आपिशन इंड रहेगा यहां पर एमड्र रहेगा और ओविस्वेचल आइमेड मेंस वाइए जाये प्राइमरी सेंसर अपको मिल जाएगा यहां पर अपको आपको आपविश्य चीन रेकोंगेशन बीचू ब्यूटी टेक्निलोजी आर्टिस्टिक पोट्रेड मोड जेंडर एड़ स्कीन कलर टेक्स्चिर पेस्चेप प्यूपिल करेक्टरिस्टिक सब कुछ एन्हांस करने के लिए अच्छा फीचर्स रहेगा कैमरा की मामने में यहां पर आपको गेम अक्सलरेशन मोड प्री लोडेट आपको मिल जाएगा कैमरा में जो कि आपके सिस्टेम रिसोर्स को एड़ेस्ट करेगा इंटलीजिंट ली जब आप गेम खिलोगे यह हैंसेट के साहर और यह हैंसेट ऑब्यस्टी एन्फसी वार्लेस पेमेंट सपोर् होगा अपको ओपर 15 Pro Color OS 5.0Q पर रहन होगा Android Oreo 8.1 straight out of the box पको मिल जाएगा 6.28H का full HD plus screen पको मिल जाएगा 19.9 aspect ratio के साथ 89% screen to body ratio मिल जाएगा Qualcomm Snapdragon 660 chipset है 6GB RAM 5 Adreno 512 GPU 120GB internal memory and primary cameras कि अगर figuratively बात करें तो यह 20MP का primary sensor होगा Focal aperture 8.1.7 के साथ 16MP secondary camera होगा तो Focal aperture 8.2.0 सामने की camera भी आपको 20MP मिलने को भी तब Focal aperture 8.1.7 दोस्तों and of course इसमें 3.5 में headphone jack रेटेन किया गया है 3430 mAh बैटरी मिल जाएगा walk fast charging मिल जाएगा जो की OPPO की अब train बनते जा रहा है दोस्तों आप तो बात यहां पर यही है वो पा high emphasis दिया गया है camera's की ऊपर and of course glass protection आपको पीछे भी मिल जाएगा यह of course आपको मतलब यह waterproof बन जाएगा यह particular handset ऐसे दावा है वैसे कोई certifications नहीं official certifications कुछ नहीं है लेकिन waterproof है कुछ न कुछ हद तक यह ऐसे गदावा है OPPO का and obviously walk charge चुकि बहुत ही popular हो गया है obviously with oneplus अपको dash charge में तो को साथ walk charge में तो कि अगर realistically देखे तो obviously बहुत fast charging होता है and इसके साथ Android Oreo 8.1 शायद यह negative impact होता है दोस्तों मेरे काल से क्योंकि 2019 स्टार्ट हो गया है Android Pie होना चाहिए और एक handset में दोस्तों वैसे यह personal opinion है let me know आप क्या सोच्टिव इन कॉमें सेक्टेंस बिलो और इसका प्राइसिंग के तो obviously trends के मताबिक जैसे पहले भी होते आया है कि हाँ थोड़ा बहुत प्राइसिंग है इन ओपो हैंसे यह हैंसे कोई exception नहीं है इसका प्राइसिंग मेरे खाल से थोड़ा बहुत हेवियर होता है तो यह चिपसे बहुत अच्छा हथ तक सपोर्ट करता है तो तो यह परफॉर्मेंस के हिसाब से बहुत ही अच्छा रहेगा है और प्राइसिंग राम है लेकिन फोड़ा और कम हो सकता था तो यह परसलों पीनल है मेरा तो दोस्तों अगर आप खरीदना चाहते हो ए मेरे चैनल को जरू सब्स्ट्राइब करना और उसके बगल में जो नोटिफिकेशन का बेल है उसको भी आउन करकर रखना ताकि आपको नोटिफिकेशन आए जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करू मेरे चैनल पे तो होपसो यह वीडियो है रहा आप सभी के लिए जितना